तो हजार तूजरो टूफूर की जो पर्ची चुनाओ की निकलेगी वो क्या कहती है आपके हिसाब से पर्ची जो निकाली जाए 1924 की है तो हजार चौविस की है, हमने कभी राजनेताओं के भविष्य पर पर्चीया निकाले है हम पार्टी के पूछ रहा हूं पर किया संभावना लगते हैं हम कोच नहीं कह सकते हैं जो देश का कल्यान की इत्की सब्द देगा बourई जो भारत को विश्यगुरू बनाने की ऋरगशरी कि होगा जो भारत की जन्ता का लार हिट करेगा नारत कि लो गारत कर एक दोनों लोग आपके तालाब में आते हैं सबाकिने हमारे झालाब नहीं पर वाते हैं हम भी वहां पानी है हम तो सिर्फ रस्ता दिखाते हैं ऐसे पीना चाहिए तो दोनों को आप विजाई भव विजाई भव कह देते हैं और जीता तो इसके लिए दूसरे इंटर्व्यू के इंदजार करूंगा और जब मैं यही पहला प्रेशन पूज़े वह दूसरा हाथ इसका मत समझ लेना कि ज यह आपने कहा है अंदर वेटता उसको दोनों हाज इसको उठाते हैं वह कौन से लोगे इस पर हम कोई बात ही नहीं करें क्योंकि हम राजनेती पर राजनेताओं पर कोई बात नहीं करते हमारे पास उनके लिए कोई शब्द नहीं रहूल गांधी निशब्द निशब्द किसी भी इंटर्व्यू में बोला ने विकती विषेश की हुए लिएयत्रा किसी के भी बारे इसे शंपने मैं कै राजनीति से संपनि किसी इते में बैतले आप के बारा मैं कि आप जबर्दस्त्य मार्केटिंग इयंग में बिजनस आप समझते हैं लोगों का ये ज्ञान और ये भ्रंबरकरार ये शुरू बनाए रखेश तो आप बहुत अच्छा जानते हैं एक ही दो लोग है जो इससे पहले राजनीत में भी एक ही दो है और आपके सादू-संत समाज में भी एक ही दो लोग है जिननोंने तेलेवीजिन को बहुत अच्छी तरह से समझ लिया उसमें से लोग कहते हैं एक आप भी हैं युग को टेलेविजन को बहुत अच्छी समझे हैं नहीं हम बहुत सहज बस जीते हैं आपने कहा के इंटर्विव लेना है कोई तैयारी नहीं बैठ गए इंटर्विव लिए जो नियाय पूर्ण बाते हैं मंच पे बोलते हैं जो टीम में बोलते हैं वो आपसे कह देते हैं बस हमारे इंसाइड और आउटसाइड ट्रांस्परेंसी है दर्शन मामला यह अच्छा है